अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम यूनिट नंबर फाइव का टॉपिक नंबर टू पढ़ने जा रहे हैं और टॉपिक नंबर टू क्या है? Using electronic books to improve emergent literacy skills. तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि अगर हम इलेक्ट्रॉनिक्स बुक्स को बच्चों के साथ इस्तेमाल करते हैं प्रिंट बुक के साथ साथ, तो बुनियादी तौर पे क्या ये उसी तरीके से बच्चों की इमर्जिंग लिटरेसी स्किल्स को सपोर्ट करती हैं जैसे कि प्रिंट बुक करती हैं। अब उससे पहले कि इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स होती क्या हैं, हम उनको देखते हैं। ये टर्म हम कब इस्तेमाल करते हैं? ये टर्म हम स्पेसिफिकली अर्ली चाइल्डहुड के पीरियड में इस्तेमाल करते हैं, आज जो कि आपका ज़ीरो से लेके आठ साल तक का बच्चा ऑलमोस्ट इसके अंदर फॉल करता है। और इमर्जेंट स्किल का मतलब ये है कि बच्चा इतना छोटा है कि अभी उसने प्रॉपर रीडिंग स्टार्ट नहीं की है। और डेफिनेटली हम जब लैंग्वेज की बात करते हैं या लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात करते हैं तो उसके अंदर हमारे पास चारों चीज़ें आती हैं। बच्चे की पढ़ने की सलाहियत कि वो पढ़े और समझ ले, नंबर दो वो सुने और उसको समझ आए वो ज़बान, तीसरा वो बोल सके उस ज़बान को और उस ज़बान में समझ के लिख सके। तो अब ये चारों सलाहियतें बच्चों में आहिस्ते आहिस्ते डेवलप होती हैं और it takes so many years. लेकिन एमर्जेंट का मतलब क्या है कि जब बच्चे बहुत ही छोटे होते हैं, दो साल के, तीन साल के, तो उस वक्त इसकी फाउंडेशन बिछती है और वो कुछ ऐसी हरकतें करते हैं कि हमें अंदाज़ा होता है कि अब ये स्किल्स इनके अंदर से इमर्ज हो रही हैं। आ, वो क्या हरकतें करते हैं या हम उन्हें क्या अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं जिसकी वजह से वो हमें शो करके दिखाते हैं कि अब हम इस स्किल की फाउंडेशन बिछाने के लिए और इसको डेवलप करने के लिए तैयार हैं। इससे पहले कि बच्चे मेन स्ट्रीम स्कूलिंग में जाएं और फॉर्मल स्कूलिंग में एंटर हों, जैसे कि ग्रेड वन से, आ, उससे पहले पहले बच्चों को रीडिंग के बारे में कुछ ना कुछ जानना बहुत ही ज़रूरी है और कुछ ऐसी स्किल्स का आना ज़रूरी है आ, जो उनकी फाउंडेशनरी स्किल्स हैं। अगर वो ये स्किल्स पाँच साल से पहले डेमोन्स्ट्रेट करते हैं, आपको करके दिखाते हैं, तो हम इन्हें कहते हैं इमर्जेंट लिटरेसी स्किल्स। ये उनकी स्किल यानी ग्रेड वन से लेके ऑनवर्ड उनकी फाउंडेशन बिछाती है और उसके बाद ये डिटर्मिन करती है कि बच्चा कितना अच्छा रीडर होगा और कितना सक्सेसफुली अपनी लैंग्वेज डेवलपमेंट को लेके चलेगा। चार इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं इसके अंदर। पहले ये है कि आप जो भी ज़बान सिखाने जा रहे हैं, बच्चे की ओरल लैंग्वेज कैसी है, वो बोलता कैसा है, उसके बाद उसकी फिनोलॉजिकल अवेयरनेस कैसी है कि जो उसके अल्फ़ाबेट्स हैं, जो उसमें साउंड्स हैं वो कैसे हैं, इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। प्रिंट अवेयरनेस क्या है और अल्फ़ाबेट नॉलेज क्या है। सो ये वो चार इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं जो बच्चे को मेन स्ट्रीम स्कूलिंग से पहले आ, इसकी समझ बूझ होनी चाहिए और वो आपको शो करके दिखाना चाहिए उसको कि मैं इसे जानता हूँ और आपको उसको सिखाना चाहिए। सबसे पहले आ जाती है ओरल लैंग्वेज। बच्चे जो ऑन रिस्क होते हैं, ऑन रिस्क बच्चे वो जिनको रीडिंग में डिफ़िकल्टी पेश आती है या वो रीडिंग नहीं कर पाते सही तरीके से, आ, वो बुनियादी तौर पे उनके अंदर ओरल लैंग्वेज के चार एस्पेक्ट जो कमज़ोर होते हैं और वही हम इंस्ट्रक्शन में फोकस करते हैं। पहले ये कि ओरल लैंग्वेज में वो ग्रामर का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं, आप फिनोलॉजी का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं, वोकेबलरी उनकी कितनी अच्छी है, कितनी अच्छी नहीं है, सही है या गलत है, और प्रैग्मेटिक्स यानी वो जो भी जुमले बोल रहे हैं या जो भी अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या वो सिचुएशन के मुताबिक है, उस कल्चर और उस बैकग्राउंड और कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक हैं या नहीं है। ये तमाम आपके ओरल लैंग्वेज के हिस्से हैं। अर्ली चाइल्डहुड में जब हम बच्चों को ये तमाम चीज़ें सपोर्ट करते हैं, तीसरी, चौथी और ये पाँच साल के, चार साल के बच्चों को कहानियाँ सुना के, उनसे बातें करके, उनसे डायलॉग एंगेज करके, तो डेफिनेटली उनकी ओरल एबिलिटीज़ बेहतर हो जाती हैं। फोनोलॉजिकल अवेयरनेस के अंदर क्या चीज़ें आती हैं, ये अंडरस्टैंडिंग है कि जो आपकी स्पीच है जिसके अंदर डिफरेंट वर्ड्स हैं, हर वर्ड्स कैसे साउंड करता है और उसका स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, आ, उसका जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट यूनिट है उसका साउंड क्या है, ताकि हम मल्टीपल साउंड को मिला के एक वर्ड को बेहतर तरीके से प्रोनाउंस कर सकें। ये है फोनोलॉजिकल अवेयरनेस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रेडिक्टर है कि बच्चा मुस्तकबिल में जाके कितना अच्छा रीडर होगा। ये याद रखें कि रीडिंग जो है वो इसलिए ज़रूरी नहीं है कि उसने लिटरेचर पढ़ना है या लैंग्वेज पढ़नी है, बल्कि पूरे का पूरा आपका स्कूल करिकुलम एकेडमिक्स पढ़ना ही है, चाहे आपको कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना पड़े। तो you need to have a command on the language. उसके अलावा फिनोलॉजिकल जो अवेयरनेस है बुनियादी तौर पे ये बच्चे जो छोटी उम्र में जब हम बच्चों को सिखाते हैं, प्री स्कूल में हम पोएम सिखाते हैं और अल्फ़ाबेट सिखाते हैं फिनोलॉजी के साथ, फिनोटिक्स के साथ, तो डेफिनेटली बच्चों के जो रीडिंग आउटकम है मुस्तकबिल में बहुत बेहतर होते हैं। उसमें उनकी रीडिंग फ्लुएंसी बहुत बेहतर होती है, उनकी प्रोनाउंसिएशन बेहतर होती है, उनका कॉन्फिडेंस रीडिंग के अंदर बहुत बेहतर होता है। प्रिंट कॉन्सेप्ट के अंदर क्या चीज़ें आती हैं कि किस तरीके से बुक सेट हुई हुई है, क्या स्ट्रक्चर है किताब का, जो उसके अंदर विजुअल है, जो प्रिंट है, जो टेक्स्ट है, उसका पर्पस क्या है। अगर बच्चों को प्रिंट कॉन्सेप्ट अवेलेबल हो या उनमें डेवलप किए जाएँ, वैसे ही किए जा सकते हैं कि आप उनको प्रिंट दें, उनके साथ पढ़ें, उनके साथ डिस्कस करें, तो बच्चे ओरल लैंग्वेज का यानी जो वो बोल रहे हैं और जो पढ़ रहे हैं उसके कनेक्शन को बेहतर तरीके से समझ जाते हैं। जितना बेहतर तरीके से समझते हैं, ज़ाहिर है जिस तरह हम बात करते हैं, कहानियों की किताबों में हम वो ज़बान नहीं लिखते, ज़बान को हम बेहतर ग्रामर में लिखते हैं, तो उस कनेक्शन को अंडरस्टैंड करके बेहतर रीडर बनते हैं। अल्फ़ाबेट नॉलेज का होना बहुत ज़रूरी है। आ, इसके अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ आती है कि बच्चों को ये पता होना चाहिए कि हर अल्फ़ाबेट एक इंडिविजुअल साउंड रखता है, वो इंडिविजुअल मीनिंग रखता है, जिसको हम ग्राफिम्स कहते हैं, और साथ ही साथ उसकी एक अलग किस्म की साउंड है, और ये डिफरेंट किस्म के जो लेटर्स हैं ये मिलके किस किस्म की साउंड प्रोड्यूस करते हैं, कैसे बनाते हैं, क्या इनके प्रिंसिपल्स हैं, ताकि जब वो अल्फ़ाबेट नॉलेज उनके पास होता है तो डेफिनेटली उनको वर्ड्स के मीनिंग भी आसानी से याद हो जाते हैं। इसका तरीका है, जैसे कि हम पढ़ भी चुके हैं, आगे भी पढ़ेंगे, कि इंटरेक्टिव बुक रीडिंग, जिसमें हम बच्चों के साथ मिल के पढ़ते हैं, साउंड निकालते हैं, उंगली रखते हैं, मायने बताते हैं, या कंप्यूटर उसकी डिक्शनरी होता है और वो आपको इजी वर्ड्स में बताता है, या आपको साउंड से बता सकता है कि जी इसका क्या मीनिंग है। ये तमाम चीज़ें बच्चों के अल्फ़ाबेट नॉलेज में उनको सपोर्ट करती हैं।